नहीं हमारे पेरों के चाले दिखते हैं, उसे बस अमेरिका वाले दिखते हैं। आजाद भारत में मोदी पहला ऐसा प्रधान मंत्री आया है, जिसको देश की कोई फिक्र नहीं है। चालीस दिनों से देश का अन्नदाता किसान भीशन ठंड में दिल्ली की सीमा उपर क्रिशी काले कानून का विरोध करने के लिए डटे हुए हैं। साथ से अधिक अन्नदाता काले कानूनों का विरोध करते हुए अपने प्राण गवा चुके हैं। मगर असमवेदन शील और निर्दय प्रधान मंत्री को देश के किसानों का दुख देखकर दर्ध नहीं होता है। उन्हें हजारों किलोमीटर दूर अमेरिका में दंगो की चिंता है, लेकिन महज कुछ किलोमीटर दूर देश की राजधानी दिल्ली की सीमाव पर डटे हुए देश के लाखो किसानों की कोई चिंता नहीं है। देश का दुरभाग्य है कि देश में ऐसी सरकार है जिसको देश की बहु बेटियों की चिंता नहीं। उत्तरप्रदेश से एक ऐसी ख़बर सामने आई है जिसको सुन करके आपकी आत्मा अंदर से काप उठेगी। उत्तरप्रदेश में वाकई गुंदा राज है और उत्तरप्रदेश से इतनी बड़ी ख़बर सामने आई है लेकिन मीडिया में इस ख़बर को लेकर के पूरी तरह से सन्नाटा है। कहीं पार इस खबर को लेकर के अभी तक कोई हलागुला सुनाई नहीं दे रहा है। उत्तर प्रदेश के अंदर तीन जनवरी को रविवार को पचास साल के एक महिला के साथ में मंदीर के अंदर मंदीर के पुजारी मंदीर के महंत ने उसके साथ में गैंग्रेप किया उसको सिर्फ चंद पूंजी पतियों की चिंता है पूंजी पतियों के इशारे पर नाचने वाले नरेंद्र मोदी देश के किसानों को पूंजी पतियों का गुलाम बनाना चाहते हैं